प्रदेश के पूर मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंग अक्सर अपनी फिटनस को लेकर चर्चा में रहते हैं सतर वर्ष की उम्र में उन्होंने 2017 में 3000 किलोमीटर से जादा की नर्मदा परिक्रमा की थी और आज उनका भारत जोडो यात्रा का एक वीडियो भी सामने आया इसमें वे फुरसत के पलों में क्रिकिट खेलते हुए नजर आये वीडियो में दिग्गी बोलिंग करते हुए नजर आ रहे हैं और उनके पुत्र जैवर्धन सिंग ने ये वीडियो अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया बतादे कि पूर सीम दिग्विजय सिंग भारत यात्री के रूप में भारत जोडो यात्रा में शामिल हो रहे हैं लगातार पैदल चल रहे हैं और यात्रा के साथ ही उनके राजनितिक गतिविधियां भी निरन तर जारी है